ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। bihar में लगातार बम्पर बहालियाँ हो रही हैं और इसी क्रम में bihar में अब पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा का लिखित परीक्षा परिणाम तो आ ही गया सामने और अब बारी है तो पीआईटी यानी फिजिकल टेस्ट की। फिजिकल टेस्ट के लिए अभी Admit Card जारी कर दिया गया है और इसकी तिथि भी तय कर दी गई है। 9 दिसंबर से अब फिजिकल टेस्ट भी होगा और ये फिजिकल टेस्ट patna में ही आयोजित किया गया है। आपको बताएं तो अब bihar में पुलिस कुछ ज्यादा ही और स्ट्रांग बनने वाली है। पुल-, पुलिस बल की संख्या bihar में बढ़ाई जाएगी और इसीलिए bihar में लगातार पुलिस विभाग में बम्पर बहालियां निकाली जा रही है और इसी के तहत पुलिस कांस्टेबल परीक्षा भी हुआ। इस कांस्टेबल परीक्षा में तमाम जितने भी अभ्यर्थी थे जो लिखित परीक्षा में पास हो गए, उन्हें अब इंतजार है कि फिजिकल टेस्ट कब होगा और फिजिकल टेस्ट होगा तो उसके लिए Admit Card हमें कहाँ मिलेगी। हम आपको इस वीडियो में बताते हैं कि फिजिकल टेस्ट की तारीख जो है वो 9 दिसंबर तय की गई है और इसके पहले आप अपना Admit Card इस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। Bihar Police में सिपाही के 21,391 पदों पर नियुक्ति के लिए 9 दिसंबर से शारीरिक दक्षता परीक्षा यानी पीआईटी का आयोजन किया जाएगा। ये परीक्षा 10 मार्च 2025 तक शहीद राजेंद्र प्रसाद सिंह राजकीय उच्च विद्यालय patna हाई स्कूल गर्दनी बाग में सुबह 7 बजे से आयोजित किया जाएगा। परीक्षा के दिन ही अभ्यर्थियों के दस्तावेज का सत्यापन होगा, इसके लिए अतिरिक्त समय नहीं दिया जाएगा। ये बातें केंद्रीय चयन परिषद यानी सिपाही भर्ती के अध्यक्ष जितेंद्र कुमार ने बताई है। ये गुरुवार को पुलिस मुख्यालय में आयोजित एक संवाददाता सम्मेलन यानी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताई गई। उन्होंने ये भी बताया है कि Bihar Police में सिपाही 21,391 पदों के लिए केंद्रीय चयन परिषद की ओर से जून 2023 में विज्ञापन जारी किया गया था। इसके लिए 17,87,720 आवेदन आए थे। लिखित परीक्षा का आयोजन अगस्त 2024 में 6 चरणों में 7 अगस्त से 28 अगस्त के बीच आयोजित किया था। इस परीक्षा में 11,95,101 अभ्यर्थी शामिल हुए थे। इनमें 511 अभ्यर्थी कदाचार, प्राथमिकी अथवा रोल नंबर प्रश्न पुस्तिका के गलत अंकन के आधार पर मूल्यांकन योग्य नहीं पाए गए। लिखित परीक्षा के आधार पर 5 गुना अभ्यर्थी को पीआई के लिए 14 नवंबर को परिणाम जारी किया गया था। चयनित अभ्यर्थियों की संख्या एक लाख सात हजार उन्यासी है। इसमें सड़सठ हजार पाँच सौ अठारह पुरुष एवं उनतालीस हजार पाँच सौ पचास अभ्यर्थी महिलाएं एवं 11 ट्रांसजेंडर अभ्यर्थी भी हैं। इनमें 485 गृह रक्षक अभ्यर्थी तथा 443 स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित भी शामिल हैं। आपको बताते हैं तो वेबसाइट से पीआईटी के लिए प्रवेश पत्र आप कैसे डाउनलोड करेंगे, तो इसके लिए ये सूचना परिषद के वेबसाइट पर प्रकाशित की गई है। यहाँ से अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकेंगे। परीक्षा की कार्रवाई वरीय पुलिस पदाधिकारियों के निगरानी में होगी। बताएं तो पुरुष एवं महिला अभ्यर्थियों की परीक्षाएं अलग-अलग दिन आयोजित की जाएगी। पहले पुरुष अभ्यर्थियों की परीक्षा होगी, इसके बाद महिला अभ्यर्थियों की परीक्षा आरंभ होगी। हर दिन 16,000 पुरुष एवं 14,000 महिला अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। चेयरमैन ने यह भी बताया है कि अभ्यर्थियों को शारीरिक एवं मानसिक रूप से स्वस्थ होने, गर्भवती न होने तथा इनके द्वारा किसी भी प्रकार के उत्तेजक, मादक, प्रतिबंधित दवाओं का सेवन न करने की घोषणा पत्र भी देना होगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा में दौड़, गोला फेंक, ऊंची कूद की परीक्षाएं होंगी तथा पुरुषों की ऊंचाई एवं सीना की माप तथा महिलाओं की के लिए ऊंचाई एवं वजन की माप की जाएगी। मापदंडों का पूर्ण विवरण विज्ञापन में दिया गया है। दौड़ की कार्रवाई एवं समय का आकलन कंप्यूटरीकृत पद्धति से अभ्यर्थियों के पैरों पर लगाए गए चिप एवं सेंसर के माध्यम से किया जाएगा। इसमें किसी भी मानवीय हस्तक्षेप की गुंजाइश नहीं रहेगी। तो देखिए, जितने भी PET के लिए अभ्यर्थियों का चयन किया गया है, उनकी, उनका जो, उनकी जो है परीक्षा वो चिप के जरिए की जाएगी, उनके पैरों में चिप लगाया जाएगा और इसमें कोई भी मानवीय हस्तक्षेप नहीं रहेगा। आपको बताएं तो ये परीक्षा जो है वो 9 दिसंबर से शुरू होने वाला है, जो कि 15 मार्च तक चलेगी और इस परीक्षा में हर दिन 16,000 पुरुषों को बुलाया जाएगा और 14,000 महिलाओं को बुलाया जाएगा। तो देखिए, इस बार केंद्र चयन परिषद की तरफ से क्या कुछ आ, जो है निर्णय लिया गया है और आप किस तरीके से अपना Admit Card जो है वो डाउनलोड कर सकेंगे वो हमने आपको बताया, जिसके लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा और अपने एडमिट, Admit Card को आपको जारी करना होगा। फिलहाल इस Update में बस इतना ही। आप देखते रहें News4Nation.